Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम जुनैद है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, यहाँ पे रिसेंटली अभी iOS 16 developer beta यहाँ पे रिलीज़ हुआ था, जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे रिव्यू भी करके बताया था और जो है यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल करके भी बताया था। तो आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि जब भी मैं यहाँ पे iOS 16 हो, 15 हो या 14 हो, जो भी यहाँ पे iOS update आता है, एप्पल यहाँ पे रिलीज़ करता है, तो उसके बाद मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ और उसमें ख़ास तौर पे ये कहता हूँ कि मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप लोग इसे जो है इंस्टॉल अभी ना करें, क्योंकि यहाँ पे iOS जब भी डेवलपर बेटा या फिर पब्लिक बेटा यहाँ पे रिलीज़ होता है तो इसमें बहुत सारे आपको bugs देखने को मिल जाते हैं और बहुत सारे आपको इसमें जो है क्रैशेस भी देखने को मिल सकते हैं। तो इसी के बारे में आज हम लोग पूरी बात करेंगे इस वीडियो में। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरे भी iphone में यहाँ पे कुछ एनोइंग चीज़ें हो रही हैं, उसके बारे में मैं आप लोगों को अभी बताना चाहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे iPhone XR में यहाँ पे iOS 16 developer beta 1 है। मैं आप लोगों को सेटिंग में जा कर के यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जर्नल में जाना है। यहाँ पे अबाउट सेक्शन में आप जब जाएंगे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो iPhone XR है वो iOS 16 जो है बेटा वर्जन पे यहाँ पे चल रहा है, जो कि डेवलपर बेटा है। मैंने इसे कुछ दिन पहले ही डाउनलोड किया था। अभी यहाँ पे आपको डेवलपर बेटा 2 भी देखने को मिल गया है iOS 16 का, लेकिन मैंने अपने iPhone XR में इसे नहीं इंस्टॉल किया है। उसका मकसद ये है कि मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता था कि यहाँ पे मेरे iphone में कुछ bugs हैं जो कि अब बहुत ज़्यादा मेरे iphone को जो है प्रॉब्लम दे रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रैश कर दे रहे हैं एप्लीकेशंस को, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं उसके बारे में चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी हम इसे इसे स्वाइप डाउन करते हैं हमारे नोटिफिकेशन पैनल को, तो यहाँ पे आपको होम स्क्रीन देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे लॉक स्क्रीन की आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको नंबर, डेट वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बटन्स भी आपको देखने को मिल रहे हैं। वैसे देखने में तो बहुत कूल लगता है ये ट्रांसपेरेंट, लेकिन ये कोई एक नया फीचर्स नहीं है। ये यहाँ पे एप्पल का जो iOS 16 developer beta 1 है उसमें ये आप लोगों को बग देखने को मिल जा रहा है, जैसा कि मेरे iPhone XR में आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप जब इसे ऊपर करेंगे नोटिफिकेशन पैनल को, तब भी आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा जो नोटिफिकेशन पैनल है वो यहाँ पे ट्रांसपेरेंट हो जा रहा है। तो ये एक बहुत ही ख़राब बग है। और मेरे भी यहाँ पे एप्लीकेशन बहुत सारे क्रैश हो रहे हैं, जैसा कि आप जो है अभी यहाँ पे नहीं हो रहा है बाई चांस जो है जब भी मैं इसे यूज़ करता हूँ, ये मेरा प्राइमरी iphone है तो यहाँ पे मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ, इसलिए यहाँ पे मुझे बहुत सारे जो है ऐप क्रैशेस जो है देखने को मिल जा रहे हैं, जो कि बहुत ही एनोइंग है। तो दोस्तों यहाँ पे iOS 16 developer beta 1 का जो software अपडेट है वो यहाँ पे कुछ ही दिन पहले आया हुआ है। और आप लोग सोच रहे होंगे कि इतने सारे bugs मैंने यहाँ पे गिना दिए, तो क्या मुझे ये इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, या मैंने क्यों कर लिया। तो आप लोग समझ सकते हैं ये तो मेरा काम है, मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लेकर के आता हूँ जिससे आप लोग अपने iphone को सेफ़ और जो है अच्छे से यूज़ कर पाएँ। इसलिए मैं अपने iphone में रिस्क ले सकता हूँ। मेरे पास काफ़ी iphone है, मैं प्राइमरी जो डिवाइस यूज़ करता हूँ वो XR है, ये मेरी प्राइमरी डिवाइस, और मैंने इस पर iOS 16 developer beta 1 जो है मैंने डाउनलोड करके रखा था, जिससे मैं आप लोगों तक इसकी सारी जानकारी पहुंचा सकूं। मैंने यहाँ पे कुछ दिनों तक यूज़ किया, उसके बाद मुझे ये बहुत सारे bugs इसमें देखने को मिल रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ये हमारा नोटिफिकेशन पैनल है वो बिल्कुल यहाँ पे ट्रांसपेरेंट हो जाता है, लेकिन इसे रिलीज़ करते हैं तो यहाँ पे जो है इसका जो है लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर आ जाता है। और जब भी हम इसे जो है ऊपर करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फिर से ये ट्रांसपेरेंट हो जा रहा है। देखने में तो ये आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट होने के बाद कितना बेहतरीन लगता है, लेकिन ये कोई एक नया फीचर नहीं है, ये एक बग है जो आपके iphone को हार्मफुल इफेक्ट पहुँचा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मैं रिकमेंड करूँगा कि जब भी डेवलपर बेटा या फिर पब्लिक बेटा यहाँ पे एप्पल रिलीज़ करता है iOS का, तो आप इसे डाउनलोड ना करें। आप अगर दो डिवाइसेस यूज़ कर रहे हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी, तो आप सेकेंडरी डिवाइस में यूज़ करके उसे देख सकते हैं, चला सकते हैं क्या क्या न्यू न्यू फीचर्स आए हुए हैं। और अगर आप जो है एक ही डिवाइस यूज़ करते हैं iphone जो कि प्राइमरी है आपका, तो उसमें आप ना करें। उसके लिए मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं आप लोगों को जो है उसकी वीडियो बना करके दिखाऊंगा, जिससे आप लोग जो है ईज़िली इसे देख सकते हैं क्या क्या नए फीचर्स आए हुए हैं और क्या क्या यहाँ पे चेंजेस आपको देखने को मिल रहे हैं, जो भी डेवलपर बेटा या फिर जो भी पब्लिक बेटा यहाँ पे रिलीज़ होता है। तो यहाँ पे आप अपने iphone की परफॉर्मेंस को ये डेवलपर बेटा और पब्लिक बेटा जो है इंस्टॉल करके ख़राब मत करिए, मैं यही रिकमेंड करूँगा। आप वीडियो को देखिए और हाँ, इसके स्टेबल वर्जन के आने का वेट करिए। जब इसका स्टेबल वर्जन आ जाता है तो आप इसे बहुत ही ईजिली से डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। तब जो है काफ़ी हद तक यहाँ पे सारे bugs और सारे जो है प्रॉब्लम्स यहाँ पे फिक्स कर दिए गए होते हैं एप्पल की तरफ से। तो दोस्तों इतनी सी बात थी कि मैं आप लोगों को ये बताना चाहता था कि iOS developer beta जो भी है वो यहाँ पे आपके iphone को जो है ख़राब कर सकता है और बहुत सारी इसमें जो है इश्यूज़ आपको देखने को मिल सकते हैं। इसलिए आप इसे पहले डाउनलोड ना करें, पहले जो है वीडियोस में आप इसके फीचर्स देख लें, जो भी फीचर्स आपके न्यू न्यू आए हैं आप देख सकते हैं इसमें। अगर आपके पास सेकेंडरी डिवाइस है तो जो है उसमें आप डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपके पास एक ही प्राइमरी डिवाइस है आप उसमें इंस्टॉल करते हैं तो आपको यहाँ पे ऐप क्रैशेस और जो है यहाँ पे आपको जो है बहुत सारे bugs देखने को मिल जाएंगे, बैटरी में भी आपको इश्यूज़ देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैं आप लोगों को बताना चाहता था कि iOS 16 developer beta या फिर कोई भी डेवलपर बेटा या पब्लिक बेटा एप्पल रिलीज़ करता है तो उसमें बहुत सारे आपको bugs देखने को मिल जाते हैं। ये आप लोग भी जानते होंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको एक bugs दिखाया है जो कि यहाँ पे मेरे iphone को बहुत टाइम से डिस्टर्ब कर रहा है जब से मैंने iOS 16 beta 1 यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल किया हुआ है। तो आप लोग भी अगर इससे बचना चाहते हैं तो आप भी बहुत ही केयरफुली आप अपनी सेकेंडरी डिवाइस में जो है डाउनलोड करिए, उसमें आप इसके फीचर्स देख सकते हैं या फिर इसके स्टेबल वर्जन के आने का इंतज़ार करें, जिससे आपको जो है आपके iphone में कोई भी परफॉर्मेंस की लैक देखने को ना मिले। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से और आगे वीडियोज़ में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.